जैहिन दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है अगर आपको सब्जेक्टी से अन्य टॉपिकर वीडियो देख रही है तो आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं उसमें आपको वीडियो मिल जाएगी यदि अभी ता हमने उस टॉपिक की वीडियो अप्लोड नहीं की है जिस टॉपिक की वीडियो आप सर्च कर रहे हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं हम कोसिस करेंगे कि 24-47 गंटे के अंदर आपको वीडियो प्रोबाइट करा दी जाए तो आईए आज की वीडियो पर हम चर्चा कर लेते हैं हमारी जो आज की वीडियो है वो B.S.E. Agriculture के First Semester के Agonomy Subject पर आधारित है तो वीडियो में सबसे पहले हम उन बिंदों पर बात कर लेते हैं जिन पर की वीडियो में हम आगज चर्चा करेंगे जिसे कि हमें एक basic idea हो जाए कि वीडियो में हम किन किन टॉपिक कर बात करने वाले हैं तो हमारा पहला टॉपिक रहेगा वो रहेगा Nutrient Use Efficiency यानि पोस्चक तत्व उप्योग दच्चता क्या होती है उसको हम जानेंगे दूसरा टॉपिक रहेगा जो अलग-अलग तत्व होते हैं उनकी जो उप्योग करने की पौदे की छमता होती है हम कहें कि उसकी जो दच्चता होती है उसको हम जानेंगे और तीसरा और लास्ट हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा पोस्चक तत्व उप्योग जो दच्चता होती है उसको हम कैसे बढ़ा सकते हैं और से क्या-क्या factor ने बढ़ाने के उसको हम जानेंगे तो आईए सभी पर एक करके बात कर लेते हैं तो हमारा पहला topic है वो है nutrient use efficiency यानि पोसक तत उपियोग दचता तो सबसे पहले हम जो term है इसमें efficiency यानि दचता इसको हम समझ लेते हैं ताकि आपको यह समझ में आ जाती तो आगे कर जो concept है उसको समझने में थूड़ी आपको रहा तो या आसानी हो जाएगी तो efficiency का अर्थ होता है कि जब हम किसी field में input कोई भी input प्रोवाइड करते हैं उस input से हमें कितना output मिला है उसी को हम efficiency बोलते हैं इसको हम nutrients use efficiency बोलेंगे बाकी अभी हम आगे और भी example देंगे आपको तो सबसे पहले हम इसकी definition पढ़ लेते हैं ताकि आपको आसानी समझ में आ जाए हो सकता है भी आपको समझ में ना आई हो लेकिन definition पढ़ने के बाद और example समझने के बाद यह आपको बहुत ही आसानी से सम जो क्यर ली जाती है और जिससे पौदे की जो उत्पादन है उसमें ब्रदी हो उसी को पोश्चक तत उपयोग दर्चिता कहते हैं कहने का आर्थ है भही जो हमने आपको उपर बताया था कि अगर मानलों किसी फिल्ड में 100 kg अगर nitrogen प्रोबाइट कर रहे हैं तो उसी कितनी म मात्रा जो हमारे पौदे हैं वो उपयोग कर रहे हैं जिस मात्रा को उपयोग कर रहे हैं बही इफिसेंसी होगी और वो न्यूट्रेंट है तो वो न्यूट्रेंट यूज इफिसेंसी होगी अगर वो पानी का उपयोग कर रहे हैं तो वो बाटर यूज इफिसेंसी होगी आईए एक example से इसको समझ लेते हैं ताकि आपको एक दम किलियर हो जाए तो इसका example है मानलो हमारे पास एक धान का फिल्ड है उस फिल्ड में हमने 5 कितनी nitrogen प्रोवाइट की है तीन केजी पुटास प्रोवाइट की है और जो हमने 1.5 केजी प्रोवाइट की है वो फास्वरस को हमारे पौदेने उप्योग की तीन केजी पुटास में से 2 केजी जो पुटास है उसका उप्योग किया और जो डेड़ केजी फास्वरस है उसमें से 1 केजी उसने उप्योग किया यानि फास्वरस का तो जी क्या होगा तो चार केजी nitrogen दो केजी पुटास और एक केजी फास् किया है तो हमें उससे इल्ड कितनी मिली है तो आप बात कर लेते हैं जो अलग अलग तत्व होते हैं उनकी जो उप्योग करने की छमता होती है पौदो की वो उसको 100% उप्योग नहीं कर सकते बलकि अलग अलग होती है जैसे आप अपनी स्क्रीनिर पर भी देख रहे होंगे ज जमता का अर्थ है जैसे मानलो हमने अपने फिल्ड में 100% नाइट्रोजन प्रोवाइट की अब उसका जो पौदे हैं वो 100% उसका उप्योग नहीं कर पाएंगे बलकि उसमें से कुछ मात्रज होगी वो या तो रन आफ हो जाएगी रन आफ का अर्थ होता है वो मिर्दा की नीचे वाली सते में चली जाएगी या वो निसकरी हो जाएगी खर्पत बार बगेरा उसका उप्योग कर लेंगे तो जो हमारे पौदे हैं वो 40-50% ही उस नाइट्रोजन का उप्योग कर पाएंगे अगर हम 100 kg अगर प्रोवाइट कराते हैं तो उसमें से 40-50 kg यह आपको बता देते हैं हाला कि एक्जाम में बहुत कमिशन ही पूचा जाता है लेकिन अगर यह लॉंग कोशन में आ जाता है तो आप इसको लिख सकते हैं तो सबसे पहले नाइट्रोजन का हम आपको बताई चुके हैं कि 40-50% होता है दूसरा है पुटास पुटास का जो होता है माइक्रो न्यूट्रेंट जो है उसकी 2-3% होता है नेक्स्ट हमारा टॉपिक है वो है जो पूसक तत्व प्रियोग दच्चता है उसको हम कैसे बढ़ा सकते हैं या हम उसको कैसे इंक्रीज कर सकते हैं तो इसके कई सारे फैक्टर हैं तो आईए सब पे एक एक करके बात कर लेते हैं तो हमारा पहला फैक्टर है या हम कह सकते हैं कि जो हम पहली जो प्रियोग उसमें करेंगे वो यह करेंगे कि जो पौदा है उसको आवश सकता हो उतना ही पौदे को आवश सकता हो उतना ही पौद हम जो हम पौश सकता हो उसको प्रोवाइड करें उधारन क लिए मानलो आपको एक गिलास पानी पीना है और अगर हम आपको दस गिलास पानी अगर प्रोवाइट कर दें या हम आपको दस गिलास पानी दे दें तो आप क्या गरोगे एक गिलास पानी पीने के बाद बाकी जो नो गिलास पानी उसको फैंग दोगे तो इससे क्या होगा पौटर का लॉस हो जाएगा, तो समझदारी यह है, कि जो पौदे को जितनी मात्रा में पोसक तत्व की आवज सकता है, उतना ही उसको प्रोवाइट किया जाए, दूसरा है, सही समय पर उप्योग किया जाए, अर्था जब किसी फसल को पोसक तत्व की आवज सकता हो, उससे तबी ही मतलब उसका प्रोवाइट किया जाना चाहिए, इसमें दो चीज़े है, पहला है सही समय पर प्रोवाइट करें, सही समय का आर्थ है, कि जब पौदे को उस चीज की आवज सकता है, यानि अगर मानलो आपको भूख लगी है, और अगर हम आपको भूख लगी हो, उ दूसरा आया था आवसक्ता, तो आवसक्ता हम आपको बताई चुके हैं, कि जिस चीज की आवसक्ता हो, जैसे आपको खाने की आवसक्ता है, तो आप खाना ही खाएंगे, उस तरीके से जो पौदे होते हैं, उनको जिस चीज की आवसक्ता है, मालो उसको अगर नाइट्रोजन की आवज़ सकता है उसको nitrogen provide करें fast force की आवज़ सकता से fast force provide करें तीसरा है जिस तत्व की आवज़ सकता हो बही तत्व प्रदान करें यानि होता क्या है कि जो पौदे होते हैं वो उसमें क्या होता है जो तत्व काम होता है बही करेगा धानन के लिए जिस जो काम nitrogen का है वो fast force न होगा हो सकता है उसको कुछ मात्रा में उपयोग कर ले लेकिन जादा मात्रा में उपयोग नहीं कर पाएगा जैसे हमने आपको पीछे उधारन दिया तक खाने और पानी का अगर हम आपको खाने की जगा पानी देदें तो हो सकता है कुछ मात्रा उसकी पी ले क्योंक आपको जो भूक है बो पानी सा सांथ नहीं होगी, आपको उसको खाना ही खाना होगा, उसी तरीके से जो पौधे हैं, उनको गर नाइटरोजन की आवश्चता है, तो उसे नाइटरोजन ही प्रोबाइट करानी होगी, अन्य तत्व से कोई काम कचलने वाला नहीं है, इसलिए कहते है कि जो तत्व की आवसकता हो बही तत्व पौदे को प्रोवाइट कराएं हमारा लास्ट है वो है कार्बनिक उब्रग को अधिक उप्योग करें और जो रसायन उब्रग हैं उनका उप्योग करें वो आवसकता अनुसार करें क्यों करें तो पौदे जो मिर्दा के लिए अगर हम किसी फिल्ड में गोबर की खाद को डालते हैं तो जो हमारे पौदे हैं वह बहुत लबे समय तक उसका उप्योग कर पाएंगे लेकिन जो रसायनिक उब्रक होते हैं जो केमिकल के द्वारा बना ही जाते हैं वो ज्यादा लंबे समय तक नहीं चल सकते बलकि उनका फायदा यह होता है वो रहें भले मतलब कम समय के लिए पर बहुत तेजी से पोशक तक प्रोवाइड कर देते हैं जैसे मानलों किसी फिल्ड में नाइट्रोजन की आवज सकता हो गई अगर आप नाइट्रोजन गोबर की खास्चा पूरी करेंगे तो पौधे को इतनी जल्दी फायदा नहीं होगा लेकिन आप उसमें कैमिकल मतलब अगर उसमें आप नाइट्रोजन डाल देते ह नहीं हुए जो पौधे होते हैं बहुत तेजी से उसका उपयोग कर लेंगे यानि एक से दो दिन में पौधे जोओ वह अपनी कमी को पूरा गर लेंगे. इसलिए कह रहे हैं कि जो पोसक तत्व हैं उनमें जो chemical बाले हैं उसका उप्योग आवज सकता अनुसार करें जब जरूरत आदेखो तो इस तरीके से हम पोसक तत्व जो छमता है उसको बढ़ा सकते हैं हम आशा करते हैं आपको यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक से और कमेंट करना नहीं भूलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में